इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे paragraph writing. हेलो, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Ashish Classes पर। इस सेशन में जो हम डिस्कस कर रहे हैं एक topic one nation one election, इस विषय पर अगर आपसे पैराग्राफ राइट करने के लिए कहा जाए तो क्या आपकी अप्रोच रहेगी। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो paragraph writing है वो कंपोजिशन का पार्ट है। तो ऐसी कोई भी परीक्षा जहां पर आपसे कंपोजिशन बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वहां अनिवार्य रूप से एक प्रश्न paragraph writing का होता है। इस क्लास को लेने के पीछे उद्देश्य ये है कि अभी फ़िलहाल जो RAS एस्पिरेंट्स हैं जिनका एग्जाम है जनवरी में, उनके लिए ये बेहद उपयोगी क्लास है। ये उन सभी विद्यार्थियों के लिए उपयोगी क्लास है जो कंपोजिशन पार्ट पर काम करना चाहते हैं, जो paragraph writing, ऐसे राइटिंग सीखना चाहते हैं। तो देखिए, RAS की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको तीन टॉपिक्स मिलेंगे। आपको परीक्षा में तीन टॉपिक्स मिलते हैं और उन तीन टॉपिक्स में से जिस टॉपिक में आप कंफर्टेबल हैं, जिस टॉपिक के विषय में आप सर्वाधिक जानते हैं, आप अच्छे से लिख पाएंगे, तो उस पर आपको 200 शब्दों में लिखना होता है। 200 शब्दों का मतलब ये मानिए कि जो आपकी मेंस की कॉपी होती है, मेंस की जो आंसर शीट है, उसके दो पेजेस, ठीक है, दो पेजेस लगभग आपको लिखने हैं, तो वो 200 शब्द हो जाएंगे। तो यहाँ हम वन नेशन वन इलेक्शन के विषय में हम चर्चा करेंगे। यहाँ आप जानेंगे कि किसी भी paragraph writing की अप्रोच क्या होती है, क्या चीज़ों को हमें इसमें शामिल करना चाहिए, ठीक है। यहाँ अंग्रेजी कम और अप्रोच ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका कंटेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। English अगर आप लिख पाते हैं, आप अगर चीज़ों को बना पाते हैं, ट्रांसलेशन आपका, ट्रांसलेशन स्किल्स आपके साउंड अगर हैं, तो अंग्रेजी ठीक है, वो भी आपको हेल्प करेगी। लेकिन अदरवाइज आप जैसे ये वाला विषय जो है, ये हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए, तो मेरा तो सजेशन ये रहेगा कि एक बार तो आप पूरा वीडियो देखें, आप ये समझें कि किस अप्रोच से मैं आपको यहाँ पे ये पैराग्राफ मैंने यहाँ पे लिया है और क्या-क्या चीज़ें मैंने इसमें शामिल की हैं। उसके बाद में आप इसको एज it is चाहें तो दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको कुछ चीज़ें याद रह जाएंगी और वो कुछ चीज़ें आप एग्जाम में लिख के आएंगे तो आपके मार्क्स भी अच्छे आ जाएंगे, ठीक है। तो वन नेशन वन इलेक्शन, इस विषय पर हमें ये पैराग्राफ लिखना है। तो सबसे पहली बात तो किसी भी टॉपिक पर जब paragraph writing की हम बात करते हैं तो प्रेफिस आपको लिखना होता है। प्रस्तावना जैसे हम हिंदी में लिखते हैं वैसे अंग्रेजी में लिखना होता है प्रेफिस। तो ये प्रेफिस है, ये फर्स्ट पैराग्राफ जो है वो डेडिकेटेड है प्रस्तावना को। इसमें मैंने क्या-क्या चीज़ें शामिल कर ली, एक बार के लिए तो बता देता हूं कि क्या शामिल कर लिया, उसके बाद में हम इसको ट्रांसलेट भी कर लेंगे। तो यहां मैंने शामिल किया है कि भाई <clears throat> ये जो एक वन नेशन वन इलेक्शन है ना, ये वर्तमान जो बीजेपी सरकार है उसका एक जो एजेंडा है कि भाई हम कुछ रिफॉर्म्स चाहते हैं देश की पॉलिटी के अंदर या देश में, तो उन रिफॉर्म्स में से एक एजेंडा इनका ये भी है वन नेशन वन इलेक्शन।
सबसे पहले जनवरी 2018 में, जनवरी 2018 में जो भूतपूर्व राष्ट्रपति हैं रामनाथ जी कोविंद, उन्होंने इस बारे में जिक्र किया था संसद में, ठीक है। उन्होंने इसको मेंशन किया था और उन्होंने कहा था कि सिटीजन्स जो हैं देश के, वो इस चीज़ को लेकर बहुत कंसर्न्ड है, बहुत वरीड है कि भाई हमेशा हमें इलेक्शन मोड में ही रहना पड़ता है, हमें बहुत सारे आ, मतलब पूरे देश देश भर में एक साल में पाँच सात बार चुनाव होते रहते हैं, तो बार बार में ये चुनावों के अंदर ही हम लगे रहते हैं, ठीक है। तो वो आ, ये जो चीज़ें हैं ये देश के डेवलपमेंट पर, ये इकोनॉमी पर असर डालता है। जैसा कि नाम है वन नेशन वन इलेक्शन, एक देश और एक चुनाव, ठीक है। देश, एक देश एक चुनाव, ये जो चीज़ है ये कोई नई नहीं है। अगला पैराग्राफ आएगा तो हम इस बारे में चर्चा करेंगे कि ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। ऐसा नहीं कि पहली बार ही सरकार ये जो कह रही है कि तो नई नया ही आइडिया आ गया। इससे पहले भी देश में उन्नीस सौ बावन में, सत्तावन में, बासठ में, सड़सठ में ऐसा हो चुका है, वन नेशन वन इलेक्शन हो चुका है। फिर 68 69 के अंदर इस चीज़ को डिसकंटिन्यू कर दिया गया क्योंकि कुछ स्टेट असेंबलीज हैं उनको डिसोल्यूट कर दिया गया था, उनको भंग कर दिया गया था, इसके चलते इसको हटा दिया गया था, ठीक है। तो ये तमाम चर्चाएं हैं। तो पहला पैराग्राफ जो है वो किसके लिए है? प्रेफिस के लिए। मैं ट्रांसलेट कर देता हूं ताकि आप जब इसको फिर से पढ़ेंगे, इसका जो पीडीएफ है मैं पढ़ा रहा हूं, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो आप दो तीन चार बार रीड करना तो ये आप पैराग्राफ लिखना सीख जाएंगे और खुद से फिर लिख कर देखना कि आप कितना लिख पा रहे हैं, ठीक है। देखो कह रहा है one nation one election is among the critical reforms in the current central government's agenda. तो वन नेशन वन इलेक्शन जो है वो वर्तमान की जो केंद्र सरकार है उसके जो जितने भी एजेंडा हैं, एजेंडा क्या होता है? उद्देश्यों की सूची होती है कि आपके क्या क्या उद्देश्य हैं, आपने एक लिस्टेड कर रखा है उन चीजों को। तो उनमें से एक ये भी है, एक बहुत महत्वपूर्ण एक रिफॉर्म्स जो है, मतलब ये सरकार जो सोच रही है कि हम कुछ महत्वपूर्ण सुधार लेकर आएंगे देश की राजनीति में, उसमें से एक सुधार ये भी है वन नेशन वन इलेक्शन, ठीक है। तो सबसे पहले तो वर्तमान सरकार के एजेंडा में ये शामिल है। क्या बोला? वन नेशन वन इलेक्शन जो है वो वर्तमान केंद्र सरकार के एजेंडा जो है उनमें क्रिटिकल रिफॉर्म्स में इसका भी नाम है, ठीक है। क्रिटिकल का मतलब है इंपॉर्टेंट। आगे देखो, इनफैक्ट वास्तव में, इनफैक्ट क्या होता है? वास्तव में the former president of India Ramnath Kovind in his address to parliament in January 2018 mentioned this as one of the reforms proposed by the government. अब हुआ क्या कि भूतपूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संसद में अपने संबोधन के दौरान जनवरी 2018 में इस शब्द का जिक्र किया था या इस चीज का जिक्र किया था और कहा था कि ये जो सुधार है, है ना, ये जितने भी सुधार प्रस्तावित हैं सरकार के द्वारा उनमें से एक सुधार ये भी प्रस्तावित है। क्या बोला? जनवरी 2018 में। मैं बार-बार मैं रिपीट इसलिए करूंगा क्योंकि आपको कुछ चीजें याद रह जाएंगी, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स आपको एक साथ पढ़ने होते हैं, तो English को आप किस तरीके से ऐसा पढ़ें, कम समय बचा है कि ऐसा पढ़ें कि आप कम समय में अधिक मार्क्स अर्जित कर सकें, उस अप्रोच को बता रहा हूं। तो बार-बार में मैं रिपीट करूंगा चीजों को ताकि आपको ध्यान रह जाए कि हाँ ये बातें इसमें हमें जोड़ देनी है, लिख देना है।
तो देखो, भूतपूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है, उन्होंने जनवरी 2018 में संसद में जो संबोधित, इन्होंने संसद में संबोधन जो दिया था, इन्होंने कहा था कि कुछ प्रस्ताव, कुछ मतलब सुधार प्रस्तावित है केंद्र सरकार के द्वारा, और उन सुधारों में से एक सुधार ये वाला भी है, वन नेशन वन इलेक्शन वाला। आगे कहा, he said, उन्होंने कहा that citizens are concerned about frequent elections. Concerned का मतलब है वरीड। उन्होंने कहा कि जो नागरिक हैं देश के, वो बार-बार में होने वाले चुनावों को लेकर बहुत कंसर्न्ड हैं, चिंतित हैं। In one part of the country और अनदर, क्योंकि चुनाव देश के किसी न किसी हिस्से में होते रहते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि 5 से 7 चुनाव एक साल में किसी न किसी विधानसभा में देखने को भारत में मिल जाता है। Which adversely impact the economy and development. ये जो एडवर्सली शब्द है ना, इसका मतलब नेगेटिवली मान लीजिए, विपरीत तरीके से मान लीजिए, और ऐसा होने से देश की अर्थव्यवस्था और देश के विकास पर असर पड़ता है। The Prime Minister has spoken emphatically about the desirability of having one election across the country. Prime Minister जो है हैज स्पोकन, उन्होंने बोला है, एम्फेटिकली बड़े ही जोरदार तरीके से, बहुत जोर लगा के इन्होंने इस बात पे बोला है, अबाउट the desirability, इस इच्छा के बारे में। इच्छा क्या है इनकी? Having one election across the country, की पूरे देश में, अक्रॉस का मतलब है पूरा, कंप्लीट, है ना, पूरे देश में एक चुनाव होना चाहिए। तो हमने प्रस्तावना में क्या-क्या पढ़ लिया? प्रस्तावना में ये पढ़ा, पहले तो देखो इसके नाम से स्पष्ट है, एक देश एक चुनाव, ठीक है। यहां प्रस्तावना में हमने ये पढ़ा कि ये जो करंट सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके जितने भी रिफॉर्म संबंधी एजेंडा है उनमें से एक क्रिटिकल रिफॉर्म ये भी है। जनवरी 2018 में रामनाथ कोविंद जो राष्ट्रपति रहे हैं भारत के, उन्होंने संसद में संबोधन के दौरान केंद्र सरकार के द्वारा जो जो सुधार प्रस्तावित थे उनमें से एक सुधार ये भी बताया, इसका जिक्र किया, इसको मेंशन किया, है ना। ये मैं सारा इसलिए बता रहा हूं कि हिंदी में अगर निबंध आ जाए तब भी आप लिख पाओगे, अगर ये कुछ की पॉइंट्स आपको याद रह जाएं तो। इसके बाद इन्होंने कहा कि उन्होंने ये बताया, रामनाथ कोविंद जो राष्ट्रपति रहे भारत के, कि भारत के नागरिक चिंतित हैं किस चीज़ को लेकर, बार-बार में होने वाले चुनावों को लेकर, क्योंकि देश के किसी न किसी हिस्से में चुनाव ये होते रहते हैं, ठीक है। इससे देश की अर्थव्यवस्था और डेवलपमेंट पर नेगेटिव असर पड़ता है, ठीक है। ये बातें करी और प्रधानमंत्री जी ने भी इस इच्छा को बड़े जोरदार ढंग से बताया है, जिक्र किया है, काफी बार इस बारे में बात की है। तो ये तो होगी प्रस्तावना। अब हम देखिए आगे चलेंगे। आगे कह रहा है कि भाई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, है ना, ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, बहुत सिंपल सी लाइन लिखनी है, this is not a new concept, सीधा सीधा लिखो। लैंग्वेज वही यूज करें, मतलब आप ऐसा मत सोचना कि डिफिकल्ट लिखोगे, कुछ मुश्किल शब्दों का यूज करोगे तभी ये इंप्रेसिव बनेगा।
आप डिफिकल्ट के चक्कर में या मुश्किल शब्दों के चक्कर में या कुछ अपनी भाषा को थोड़ा सा अलंकृत करने के चक्कर में कहीं ऐसे चीज़ों का यूज कर देंगे जो कि कॉन्टेक्स्ट में फिट नहीं बैठता है, तो फिर जो चेक करने वाला है कॉपी वो आपके मार्क्स इतने नहीं देगा जितने कि आपने एक्सपेक्ट किए थे। इसलिए आपको पता है, आपकी आत्मा को पता है कि आप कहाँ कंफर्टेबल हैं, किस प्रकार की लैंग्वेज आप बना सकते हैं, क्या आपको मतलब ये चीज़ पे कमांड है, जिस चीज़ पे कमांड हो ना वही यूज़ करना, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश मत करना, मार्क्स नहीं आएंगे वरना। क्या कह रहा है अब ये आगे बता रहा है कि जो सिमल्टेनियस पोल्स हैं, सिमल्टेनियस का मतलब है साथ साथ में, ये स्पेलिंग भी इंपॉर्टेंट है, अगर तुम यूज करोगे तुम्हें स्पेलिंग भी लिखनी पड़ेगी। तो सिमल्टेनियस पोल्स जो है ना, ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। जैसा कि मैंने कहा बावन में, सत्तावन में, बासठ में, सड़सठ में ऐसा हो चुका है। अड़सठ उनहत्तर में जाके डिसकंटिन्यू कर दिया। क्यों डिसकंटिन्यू कर दिया? क्योंकि कुछ स्टेट असेंबलीज जो हैं वो डिसोल्यूट हो गई थी, भंग हो गई थी। तो यही बात इसमें है। Simultaneous polls to states and Lok Sabha is not a newly conceived norm. Conceived का मतलब होता है सोचना, थिंक। नॉर्म का मतलब होता है कोई भी स्टैंडर्ड कह दीजिए, है ना, कोई भी काम करने का तरीका मान लीजिए। तो एक साथ में चुनाव, स्टेट वाले चुनाव भी और लोकसभा वाले चुनाव भी, ये कोई नया मतलब कोई नया सोचा हुआ कॉन्सेप्ट नहीं है, कुछ नई बात नहीं है। In fact simultaneous elections have previously been conducted. वास्तव में अब ये पैसिव वॉइस दे दिया, हैव के साथ बीन प्लस थर्ड फॉर्म। पहले भी भारत के अंदर एक साथ चुनाव हो चुके हैं इन इन ईयर्स में, बताया मैंने आपको। सून आफ्टर, इसके बाद में ये जो नॉर्म है, ये जो कॉन्सेप्ट है, इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया। क्यों किया गया? क्योंकि कुछ लेजिस्लेटिव असेंबलीज, कुछ विधानसभा डिसोल्यूट हो गई थी, और कब? अड़सठ उनहत्तर में, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा पैराग्राफ। आप चाहें तो इसको पहले प्रस्तावना में ही ले सकते हैं कि कोई नई बात नहीं है, इससे पहले भी बावन में, सत्तावन में, बासठ में, सड़सठ में ऐसा हो चुका है। अड़सठ उनहत्तर में जाके इसको डिसकंटिन्यू किया गया, ठीक है। क्यों किया गया? क्योंकि स्टेट असेंबली जो है वो डिसोल्यूट हो गई थी, भंग हो गई थी, इसके चलते। तो ये क्या है? ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है इसका, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है one election, one nation one election की। अगला जो पैराग्राफ है वो बता रहा है कि इसके पीछे की मंशा क्या है, क्या होगा इससे, one election nation one election से क्या होगा। तो ये जो सेंट्रल आइडिया है ना, जो इसके पीछे का मूल विचार है, वो ये है कि भी सिंक्रोनाइज करना चाहते हैं टाइमिंग को, भी टाइमिंग मेल खाना चाहिए, एक साथ में चुनाव, विधानसभा वाले चुनाव और लोकसभा वाले चुनाव एक साथ हो जाएं, इस टाइमिंग को सिंक्रोनाइज करना चाहते हैं ये, ठीक है। अक्रॉस ऑल स्टेट्स, सभी राज्यों में, किस लिए? ताकि सीधी सी बात है कि बार बार में चुनावों से बचा जा सके, ये जो फ्रीक्वेंसी है चुनावों की इससे बचा जा सके। This would mean that the voters will cast their vote for electing members of the Lok Sabha and the state assemblies on a single day at the same time. Lok Sabha से पहले, राज्यसभा से पहले द लगता है, याद रखना आप, है ना।
तो क्या है इसके पीछे का विचार ये है कि ये टाइमिंग को सिंक्रोनाइज करना चाहते हैं, सभी स्टेट्स इलेक्शन और लोकसभा वाले इलेक्शन का टाइमिंग एक करना चाहते हैं। इससे होगा क्या, इससे फ्रीक्वेंसी जो है वो रिड्यूस हो जाएगी, चुनावों की फ्रीक्वेंसी है, बार बार में चुनाव होते हैं, वो रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। इसका मतलब ये होगा कि वोटर्स जो हैं वो अपने वोट कास्ट करेंगे किस लिए, मेंबर्स को इलेक्ट करने के लिए, लोकसभा में मेंबर्स को इलेक्ट करने के लिए, स्टेट असेंबलीज में जो मेंबर्स को इलेक्ट करने के लिए एक ही दिन और एक ही टाइम पर एक साथ में ये काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया एक और पैराग्राफ। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न चल रहा होगा कि क्या हम paragraph writing ऐसे अलग-अलग पैरा में कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो। आप मिनिमम पाँच पैराग्राफ ले सकते हो। एक प्रस्तावना का पैराग्राफ होगा, एक पैराग्राफ होगा कंक्लूजन का, जो उपसंहार बोलते हैं आप हिंदी में, वो लास्ट पैराग्राफ निष्कर्ष क्या निकाला है। बाकी तीन पॉइंट्स जो हैं वो आपके विवेक पर डिपेंड करेंगे, टॉपिक की डिमांड पर डिपेंड करेंगे कि टॉपिक क्या है, क्या-क्या लिखा जा सकता है। जैसे ये वाला है, उसमें प्रस्तावना डाल दिया आपने, फिर आपने डाला कि इसको लागू करने के पीछे उद्देश्य क्या है, फिर आपने डाल दिया कि इसका फायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं, फिर लास्ट वाला उपसंहार। चाहो तो एक ही पैराग्राफ में चलने दो, कोई खास बात नहीं, paragraph writing एक पैराग्राफ में चल सकती है, ठीक है। तो एक पैराग्राफ में चलेगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि paragraph writing इसको हम बोलते हैं, तो एक में चलने दीजिए, या फिर चाहो तो आप पाँच अलग-अलग पैरा के अंदर इसका आ, आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसके पीछे की मंशा। फिर कह रहा है कि भाई ये लागू होगा कैसे? मैंने, मैंने मैटर थोड़ा बड़ा ले लिया है, इससे ये पूरा रटने की आवश्यकता नहीं है। एक बार तीन चार बार पढ़ोगे तो कुछ कुछ बातें आपको याद रहेंगी, उससे आपके दो पेजेस वहां पर एग्जाम में आप भर के आ जाएंगे, ठीक है। यहां तो मैंने पैराग्राफ्स काफी लिए हैं इसलिए ताकि ज्यादा बड़ा मैटर पढ़ोगे तो कुछ चीजें आपको याद रह जाएंगी। मैं भी छोटा ही लिख के देता आपको तो फिर आपको उसमें से कुछ याद रहता, तो फिर आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं होती, इसलिए सब जानकारियां इसमें हैं। तो अब ये लागू होने के पीछे क्या है, पांच संशोधन करने पड़ेंगे, पांच आर्टिकल्स हैं, है ना, 83 है, 85 है, 172 है, 174 है, 356 है। इन आर्टिकल्स में संशोधन करना पड़ेगा, तब जाके one election, one, one nation one election ये लागू हो सकता है। तो क्या कह रहा है, it would necessitate, मतलब इसके लिए जरूरत पड़ेगी। नेसेसिटेट का मतलब है जरूरी होना, किस चीज की, कम से कम पांच संशोधन की। संशोधन किसमें करने हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में। और ये संशोधन है किससे संबंधित, एक तो संबंधित है कि पार्लियामेंट्री और स्टेट लेजिस्लेटिव हाउसेज का ड्यूरेशन, इसमें जो पार्लियामेंट्री और स्टेट असेंबलीज का ड्यूरेशन होता है, लोकसभा और विधानसभा का जो ड्यूरेशन है, कार्यकाल होता है, उससे संबंधित कुछ धाराएं हैं, उसमें संशोधन करना पड़ेगा। और राष्ट्रपति की जो शक्ति होती है कि इसको भंग करने का, विधानसभा को भंग करने का, लोकसभा को भंग करने का, वो जो शक्ति है उसको, उससे संबंधित जो आर्टिकल हैं, अब आर्टिकल के नाम दिए हैं, इन इनमें संशोधन करना पड़ेगा। तो ये पैराग्राफ क्या है कि पांच आर्टिकल्स में संशोधन करना है। आर्टिकल्स के नाम आप याद रखिए, 83 है, 85 है, 162 है, 160, सॉरी 172 है, 174 है और 356 है, ठीक है।
इससे अगला पैरा जो है वो बताएगा कि क्या फायदे हैं इसके। तो कह रहा है हर साल एवरेज पाँच से सात स्टेट असेंबली के चुनाव होते हैं। इसका मतलब यह है कि देश तो हमेशा ही इलेक्शन मोड में रहता है। एवरी ईयर ऑन एवरेज, हर साल औसतन देश जो है वो विटनेस करता है, एक्सपीरियंस करता है पाँच से सात स्टेट असेंबली के इलेक्शंस। इसका मतलब ये है कि इंडिया तो हमेशा ही इलेक्शन मोड में है, भारत में तो हर साल चुनाव होने ही हैं, ठीक है। This affects all the key stakeholders. अब इसका नुकसान क्या होता है जब चुनाव बार-बार में होते हैं? भाई बार-बार में होने वाले चुनाव का नुकसान एक बार होने वाले चुनाव के फायदे के बराबर हो गया। बात तो एक ही है, तो फायदे बता रहे हैं इसके अंदर। तो बार-बार में चुनाव होगा तो इससे जो की स्टेक होल्डर्स हैं, की का मतलब होता है इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण, स्टेक होल्डर्स का मतलब होता है हितधारक, जिसका हित शामिल है, जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से इस बात से जुड़ा हुआ है। तो इससे प्रभावित कौन होगा? इससे की स्टेक होल्डर्स, केंद्र सरकार प्रभावित होती है, राज्य सरकार प्रभावित होती है, गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज होते हैं, और टीचर्स जिनको इलेक्शन ड्यूटी पर लगाया जाता है वो प्रभावित होते हैं, मतदाता प्रभावित होते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज होती है, और जो कैंडिडेट्स हैं चुनाव में खड़े होते हैं वो प्रभावित होते हैं, ठीक है। तो ये सबको प्रभावित करता है इनको। Frequent elections also lead to massive expenditure. ये सीधी सी बात है, बार बार में इलेक्शन करवाओगे तो एक्सपेंडिचर भी बहुत भारी भरकम, बहुत ज्यादा मात्रा में खर्चा होता है सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट्स का। A significant amount of security forces, significant का मतलब है बहुत बड़ी मात्रा में, लिख, लिख सकते हैं इसका एक सिनोनिम होता है कंसिडरेबल। सिग्निफिकेंट का मतलब क्या है? कंसिडरेबल। तो एक significant amount of security forces मतलब बहुत बड़ी मात्रा में सुरक्षा बल also have to be deployed. Deploy का मतलब होता है स्टेशन, तैनात करना। तो बहुत बड़ी मात्रा में सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात करनी पड़ती हैं, है ना, इलेक्शन जब भी होते हैं, इन केस ऑफ इलेक्शन। तो इस पैराग्राफ में क्या पढ़ा कि देश में औसतन पाँच से सात स्टेट असेंबली के चुनाव होते हैं। इसका मतलब भारत जो है वो हमेशा चुनावी मोड में ही रहता है। इससे क्या होता है, बार बार इलेक्शन होते हैं तो ये जो की स्टेक होल्डर्स हैं वो अफेक्ट होते हैं। कौन कौन है? सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, वोटर्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, टीचर्स जिनको ड्यूटी लगती है वो सब हैं, ये सब प्रभावित होते हैं। इसके बाद में हमने डिस्कस किया कि इससे खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, किसका? स्टेट गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है। एक हमने डिस्कस किया कि इसमें बहुत बड़ी मात्रा में सिक्योरिटी फोर्सेस को भी डिप्लॉय करना पड़ता है, ठीक है। और इसके बाद आगे दो पैराग्राफ और इसमें बताए हैं कि अगर आपने ये वन नेशन वन इलेक्शन लागू कर दिया तो उसके नुकसान भी हैं कुछ। हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, तो इसके नुकसान क्या है वो चर्चा करेंगे। तो इसमें नुकसान ये है कि अगर आपने सिमल्टेनियस इलेक्शंस को होल्ड किया, holding simultaneous elections may affect the judgement of voters, तो ये वोटर्स के जजमेंट को प्रभावित कर सकता है, ये वोटर्स के निर्णय को प्रभावित कर सकता है। Voters will tend to focus more on national issues rather than social issues. जो मतदाता हैं उनकी प्रवृत्ति ये बन जाएगी कि वो फोकस करेंगे ज़्यादा किस पर, राष्ट्रीय मुद्दों पर, किसकी बजाय, लोकल इश्यूज की बजाय, स्थानीय मुद्दों की बजाय। तो यहाँ पे एक ये नुकसान है कि वोटर्स जो हैं उनकी प्रवृत्ति कुछ ऐसी हो जाए। प्रवृत्ति होती ऐसी है कि राष्ट्रीय मुद्दे ज़्यादा बड़े दिखते हैं, उन पर ज़्यादा ध्यान देता है व्यक्ति, तो राष्ट्रीय मुद्दे हावी हो जाएंगे, क्षेत्रीय मुद्दे गौण हो जाएंगे, द्वितीयक हो जाएंगे। फिर कह रहा है due to strong central politics, अब चूंकि सेंट्रल पॉलिटिक्स स्ट्रांग होगी, केंद्र की राजनीति ज़्यादा प्रभावित होगी या बहुत ही स्ट्रांग होगी, तो रीजनल पार्टीज जो हैं, क्षेत्रीय पार्टियां जो हैं, will not be able to raise regional and local issues appropriately, तो वो स्थानीय मुद्दे और क्षेत्रीय मुद्दे ढंग से नहीं उठा पाएंगे। ठीक है, एक है इससे क्या होगा, it will further the centralisation tendency of Indian polity and politics. अब इसके आगे, अ, भारतीय जो पॉलिटिक्स है, राजनीति है, देखिए सबसे बढ़िया पॉलिटिक्स क्या होती है, जहां पे डिसेंट्रलाइजेशन होता है, विकेंद्रीकरण होता है, शक्तियों का विभाजन होता है, किसी एक के पास शक्ति नहीं होती है। लेकिन इससे क्या होगा, मोनोपोली हो जाएगी, शक्तियां एक के हाथ में ज्यादा आने की संभावना हो जाएंगी, सेंट्रलाइजेशन की टेंडेंसी जो है वो बढ़ावा मिलेगा उसको। फिर क्या है, simultaneous elections can have a negative impact on the government's accountability to the people. जो साथ-साथ में चुनाव हैं वो नेगेटिव इंपैक्ट डाल सकता है, वो नकारात्मक असर डाल सकता है। किस पर? सरकार की जवाबदेही पर, सरकार की जिम्मेदारी पर। सरकार की जिम्मेदारी बनती है लोगों को लेकर, अकाउंटेबिलिटी बनती है, वो प्रभावित करेगा ये। बार-बार में जो इलेक्शंस होते हैं उससे होता यह है कि सरकार और जो विधानमंडल होते हैं वो नियंत्रण में रहते हैं। इन चेक का मतलब नियंत्रण में, इन कंट्रोल, अंडर कंट्रोल, जो कि इस केस में नहीं होगा। ठीक है, तो इसका मतलब यहां पे नेगेटिव बातें क्या हैं? सीधी सी बात है, नेगेटिव बात यह है कि लोग जो हैं वो ज्यादा फोकस करेंगे सेंटर की राजनीति पर। ठीक है, जो रीजनल पार्टीज हैं वो अपने स्थानीय मुद्दे नहीं उठा पाएंगी, जो सरकार नियंत्रण में रहती है वो नियंत्रण जो है थोड़ा कम हो जाएगा, सरकार की मोनोपोली होनी शुरू हो जाएगी। ये इसके नुकसान है। और एक निष्कर्ष वाला कि यद्यपि जो इलेक्शन कमीशन है उसने कहा है कि holding simultaneous elections is feasible, उन्होंने कहा है कि अगर आप ये एक साथ में चुनाव करवाना चाहते हो ये फिजिबल है, फिजिबल मतलब प्रैक्टिकल है, ये हो सकता है कुछ, है ना। लेकिन it will be a considerable feat and logistical challenge, लेकिन ये कंसिडरेबल फीट है, मतलब कहें तो ये कहें कि भाई कंसिडरेबल का मतलब है बहुत बड़ा, फीट का मतलब होता है, आप इसे कह सकते हो फीट का मतलब है एकम्प्लिशमेंट, अचीवमेंट, तो बहुत बड़ी उपलब्धि है, मतलब बड़ा काम है ये। और इसके लिए आपको बहुत लॉजिस्टिकल चैलेंज, मतलब आपको इतनी बड़ी संख्या में लोगों को ड्यूटी के लिए तैनात करना, जब एक साथ ही चुनाव है तो बहुत भारी भरकम मात्रा में आपको जाब्ता चाहिएगा, सिक्योरिटी फोर्सेस बहुत सारे चाहिएंगे, आपको व्यवस्थाएं करनी पड़ेंगी, जो ई, जो ये मशीन होती हैं, मत पेटियां होती हैं, इनका बहुत ज़्यादा मतलब बैलेट वगैरह का ज़्यादा करना पड़ेगा व्यवस्था, आपको ड्यूटी के लिए कर्मचारी ज़्यादा चाहिएंगे, तो लॉजिस्टिकल चैलेंज बहुत बड़े-बड़े इसके लिए हैं।
तो आपने जो मेरे साथ पढ़ा उसमें प्रस्तावना पढ़ी। प्रस्तावना में बताना है कि वन नेशन वन इलेक्शन का मतलब क्या है कि एक देश एक चुनाव, विधानसभा लोकसभा चुनाव एक साथ एक ही दिन एक ही टाइम पर, ठीक है। दूसरी बात इसमें आपको बताना है कि रामनाथ कोविंद जो भूतपूर्व राष्ट्रपति रहे, उन्होंने जनवरी 2018 के अंदर इस बारे में जिक्र किया था कि सरकार के जो रिफॉर्म्स के एजेंडा हैं उनमें से एक एजेंडा ये है, ठीक है। फिर मोदी जी ने भी अपनी इच्छा जाहिर की इसको लेकर। रामनाथ कोविंद जी ने ये कहा कि देश के नागरिक चिंतित हैं कि बार बार में जो इलेक्शंस होते हैं उससे भारत की अर्थव्यवस्था और डेवलपमेंट प्रभावित होता है। फिर इसके बाद में आपने स्टार्ट कर दिया कि इसको लागू कर, कर रहे हैं तो ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ये पहले भी बावन में, सत्तावन में, बासठ में, सड़सठ में रहा है। अड़सठ उनहत्तर में जाकर डिसकंटिन्यू कर दिया गया क्योंकि स्टेट असेंबलीज डिसोल्यूट हो गई थी, ठीक है। इसके बाद बताना है कि भारत में चुनाव जो है ये पाँच सात चुनाव तो हर साल ही होते रहते हैं, इसका मतलब देश है इलेक्शन मोड में ही रहता है, ठीक है। इसके चलते क्या होता है कि एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा इसका हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा खर्चा इस पर करना पड़ता है, ठीक। और इन फ्रिक्वेंसी से बचने के लिए, ये फ्रिक्वेंसी जो है चुनाव की, इससे बचने के लिए ही ये चीज़ होनी आवश्यक है। इससे क्या होता है, फ्रिक्वेंसी ज़्यादा रहती है तो इससे जो की स्टेक होल्डर्स हैं वो प्रभावित होते हैं, ये बता सकते हैं आप। इसके अलावा इसको लागू करने के लिए पांच संशोधन की आवश्यकता है, वो कुछ आर्टिकल्स आप याद रखेंगे, 83 है, 85 है, 172 है, 174 है, 356 है। इन आर्टिकल संशोधन करना पड़ेगा तब जाके लागू होगा। ये आर्टिकल्स किससे संबंधित हैं, एक तो डिसोल्यूशन का जो पावर है प्रेसिडेंट का उससे संबंधित है, और ड्यूरेशन जो होता है पार्लियामेंट्री और स्टेट असेंबलीज का उससे संबंधित है। इसके बाद में इसके नेगेटिव पॉइंट भी गिना सकते हो कि इससे सेंट्रल राजनीति हावी हो जाएगी, जो फ्रीक्वेंट इलेक्शंस होते हैं उसके चलते सरकार और विधानमंडल जो हैं वो नियंत्रण में रहते हैं, वो नियंत्रण कम हो जाएगा। रीजनल पार्टीज़ के मुद्दे गौण हो जाएंगे, वो अपने क्षेत्रीय मुद्दे नहीं उठा पाएंगे, लोगों की टेंडेंसी भी हो जाएगी, ज़्यादा फोकस करेंगे वो सेंटर की राजनीति फोकस करेंगे, है ना। फिर आप निष्कर्ष बता सकते हैं कि हाँ इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि हाँ ये चीज़ फिजिबल है, लेकिन इसके लिए चूंकि बहुत बड़ा काम है तो लॉजिस्टिकल चैलेंजेस के अंदर आने वाले हैं। तो ऐसा करके आपको जब, अब चूंकि अब तो पूरा वीडियो आपने देख लिया है तो उम्मीद है कि आपको 10 15 20 लाइन तो याद होंगी कि हाँ ये ये हमने पढ़ा है। यही एक चीज़ होती है paragraph writing में, आप तीन बार चार बार कोई चीज़ को पढ़ते हैं और अच्छे से समझ लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है, तो फिर आपको एक आइडिया हो जाता है। जब आइडिया हो जाएगा तो आप लिख भी पाएंगे परीक्षा में। तो ये आज के इस सेशन में था paragraph writing. अगले किसी सेशन में मुलाकात होगी कुछ नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.